आज का हमारा पहला कॉस्टन है 50 रुपे के नए नोट के पिछले हिस्से पर किसकी तस्वीर छापी गई है देखी जितने भी कॉस्टन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेका आया हूँ करंसी से समंदित और कुछ कॉस्टन करंट अफेर्स के भी है तो अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो हमें कमेंट में बता सकते हैं तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ओप्शन बी हो जाएगा हमपी आपको द्यान लगना है जो इस समय पर नया नोट आया हुआ है 50 रुपे का उसके पिछले हिस्से पर हमपी की तस्वीर छपी है अब आपको द्यान लगना है कि हमपी क्या है देखे जो हिस्टरी में विजे नगर समराज्य था तो उसकी राजधानी हुआ करती थी हमपी और अगर हम बात करें कि हमपी बरतवान में कहां पर है तो आपको ध्यानकना यह करनाटक राज्य में रिस्तित है और देखेंगे आपको यहां से एक पोईंट और ध्यानकना है जो इस समय पर 50 रुपय का नया नोट है इसका आकार यानि किसकी लंबाई चुणाई कितनी है आपको यह भी ध्यानकनी है अगर हम बात करेंगे इसकी चुणाई की तो 66 मिली मीटर इसकी चुणाई है और अगर ह से पहले कोशन में हम बात कर चुके हैं 50 रुपे के नोट की तो उस पर हमपी की तस्वीर है इस कोशन में 100 रुपे के नोट पर बताना है किसकी आगरती छपी है तो इसका राइट आंसर ओप्सन डी हो जाएगा रानी की बाब देखे आपको ध्यान रखना है जो रानी की बाई है तो आपको ध्यान रखना है तो चलिए नेस्ट कोशन देखते हैं कोशन नमबर तीन है भारते करेंसी नोट पर कितनी भासा लिखी होती है देखे काफी अच्छा कोशन है कई लोग इसमें कंफ्यूज भी हो जाते हैं तो आपको ध्यान रखना है जो भारते करेंसी लिखी होती है, 15 भासा ही होती है और इंगलिस और हिंदी को लगा कर पूरे नोट पर 17 भासा ही होती है, तो आपको ये सभी ध्यान लखना है तो चलिए next question देखते है 200 रुपे के नए नोट पर पीछे की और किसकी आकरती बनी हुई है, देखें इससे पहले हम 50 रुपे के नोट और 100 रुपे के नोट की बात कर चुके है तो आपको एक बार से फिर से बतायाता हूँ 50 रुपे के नोट पर हमपी का चितर अंकित है और 100 रुपे के नोट पर रानी की बाब इस्थित है अगर हम बात करें 200 रुपे के नोट की तो आपको द्यानखना है साची का स्थूप का चित्र अंकित है तो यहाँ इसका सही answer option C हो जाएगा साची का स्थूप आपको द्यानखना है और देखें 200 रुपे के note की जो लंबाई चुणाई है इसके चुणाई 66 mm इसकी चुणाई है देखें आप इसका answer option देखकर भी लगा सकते हैं क्योंकि तीन option ऐसे हैं मैं आपको पहले भी बता चुणाऊँ तो यहाँ पिसका right answer option A हो जाएगा लाल किला पांस रुपे के नए note के पीछे लाल किले का चित्र अंकित है आपको ध्यानक नहीं और इसकी जो लंबाई चुणाई है पांस रुपे के note की 66 mm इसकी चुणाई है मैं आपको बता चुकाऊँ लगबख सभी note की चुणाई 66 mm है और इसकी लंबाई 150 mm है आपको ध्यानक नहीं next question देखते है 2000 के नए note पर पीछे की और किसकी आकरती है देखे आपको बताना है कि जो 2000 का note आया था बिमुद्री करण के बाद जो भारत में note बंदिक की गई थी तो इसके पीछे किसकी आकरती चपी हुई है तो इसका सही answer option B हो जाएगा मंगल यान आपको जरूर ध्यानक नहीं मंगल यान छपा हुआ है देखे ये question railway group D exam में पोछा जा चुका है तो आपको जरूर ध्यानक नहीं और अगर हम बात करें इसके लंबाई चोणाई की तो 66 mm इसकी चोणाई है तो इसका यहाँ पर सही answer option C हो जाएगा भारते रिजर्ब बैंक यहाँ पर भारती है भारते रिजर्ब बैंक यानि आरभी आई के द्वारा मुद्रा अपुर्ति नियंत्रित की जाती है आपको ध्यान अखना है next question देखते है भारत में national stock exchange का मुख्या लिया कहां इस्थित है देखे यह question में काफी महत्त पूर्ण है क्योंकि यह question भी एकजामे कई बार पूछा जाता है तो आपको पता है तो आप इसका answer लगा सकते है तो इसका right answer option D हो जाएगा मुंबई जो भारत में national stock exchange का मुख्या लिया मुंबई में इस्थित आपको ध्यान लखना है और अगर हम बात करें कि इसकी इस्थापना कट की गई थी तो आपको ध्यान लखना है 1992 में इसकी इस्थापना की गई थी चलिए next question देखते है question number 9 है बारत में पहली बार बैंकों का राष्टिय करण कब हुआ था तो इसका right answer option B हो जाएगा 1979 आपको ध्यान लखना है 19 जुलाई 1979 को भारत में पहली बार बैंकों का राष्टिय करण किया गया था और पहली बार 14 बैंकों का राष्टिय करण किया गया था द्यान लखना है, next question देखते हैं, question नमर 10 है, बरतमान में RBI के नए गवरनर कौन है, देखें ये question में आपको पहले भी current अबेर्स के माध्यम से बता चुका हूँ, तो आपको पता होगा, तो इसका right answer option B हो जाएगा, सक्तिकांत दास, ये RBI के नए गवरनर बने हैं, बरतमान म भारत में कुल कितने उच्च नयाल्या है, तो यहाँ पर इसका सही answer option A हो जाएगा, 25, देखें आपको ध्यान लखना है कि इस समय पर बरतमान में भारत में जो उच्च नयाल्या की संक्या है, 25 है, तो आपको जरू ध्यान लखना है, और देखें जो 25 बाउच नयाल्या बन आपको ध्यान लखना है, और देखें जो आंदर प्रदेश के मुख्य नयाइदिस बनाये गए हैं, सी भी पिरमीन कुमार है, और तेलंगाना के मुख्य नयाइदिस भी रादा करसंड है, और देखें आंदर प्रदेश की राजधानी अमरावती है, और तेलंगाना की जाएगा सुधीर भारगव यह नए सूचन आयुक्त बने आपको जरू ध्यान रखना है और देखे इन्होंने किसका इस्थान लिया है आरके माथूर का इन्होंने इस्थान लिया है और इन्होंने इन्हें जो सबत दिलाई गई है राष्टपति रामनात कोविंद जी के द् द्यान रखना है और देखे अगर हम बात करें 2018 की 2018 में कहां पर किया गया था आपको द्यान रखना है ब्यूनर्स आयर्स में किया गया था आर्जिंटीना की राजधानी में चलिए नेस्ट कोशन देखते हैं को स्थान नंबर 14 है 2019 में गलतंतर दिवस समारों में भारत के द्यान अपरीका के राष्ट पती होंगे जिनका नाम सिरिल राम फोसा है आपको द्यान रखना है नेस्ट कोशन देखते हैं हाली में ओपेक की 175 बेठक कहां संपन हुई तो यहां पाइसका राइट अंसर ऑप्सन डी हो जाएगा आस्ट्रिया देखे अभी हाली में आस्ट ओपदा पैट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज आपको ध्यान दखना है यानि कि पैट्रोलियम निर्यातक देशों का एक संगठन है उप एक इसमें 15 देश सामिल है इसके इस संगठन में आपको ध्यान दखना है और दिखिए इसका जो मुख्याले इस्तित है बिया ना क्रिकेट में सबसे तेज 25 सतक लगाने वाले खिलाडी ब्राट कोली बन गए हैं आपको द्यानक नहीं अगर हम बात करें भारत के और से दूसरे नंबर पर कौन से खिलाडी हैं आपको द्यानक नहीं सचिन तेंदुलकर हैं जिन्नोंने 130 पारियों में 25 लगाये थे और अधिकार के लिए लड़ने वाले संगठन पेटा इंडिया ने किसे परसन ओब दाइयर 2018 चुना है तो इसका राइट आंसर ओप्सन बी हो जाएगा सोनम कपूर देखे आपको द्यान रखना है ये एक संगठन है पेटा इंडिया ये पसू के अधिकार के लड़ने के लिए प्रितेखबर्स किसी व्यक्तियों को चूनता है तो 2018 में चुना गया है सोनम कपूर को आपको द्यान रखना है और देखिए अगर हम बात करें 2017 की तो 2017 में अनुसका सर्म को चुना गया था तो आपको ये सभी द्यान लखना है नेस्ट कोसन देखते हैं कोसन नमर 18 प्रिध अब पारित तो इसका पहला disciplines निप्तान करना ये तो आपको ध्यान चगना है next question देखते है Question number 20 है भारत के किस राज्य में देश का पहला संगीत संग्रालिया स्थापित किया जाएगा तो इसका सही answer option B हो जाएगा Tamilnadu भारत का पहला संगीत संग्रालिया स्थापित किया जाएगा तो यή भी काफी महत्तपुन Question है तो आप इसे ध्यान लखिएगा तो दोस्तो आज के लिए इतना ही उमीद करते हूं आपको वीडियो पसंद आयोगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगओ तो वीडियो को लाइक जरू करना और हमारे चैनल को भी जरू सब्सक्राइब करना और दोस्तो साथ इस वीडियो को जादे जादे सेर कीजिए ताक आपके लिए आगे भी इसी परकार के वीडियो ला सकें तो चले मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार